जाईशरी महाकाल, जाईशरी महांकाल दोस्तो अब सभी का डॉकटर ओम्चो परिवार में बहुत बहुत स्वागत है, आभार है यदि आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सपोर्ट नहीं किया है कि मीन राशी एक चुटकी नमक आप नमक को उपाए कि लिए liegt कि मतले सकता है कि अबकर जीवन minister कि पर करना यह है कि यह मानते हैं कि नमक हमारे सरीर के नाका रात्मक जो जीजे नाका रात्मक-्तत्व lö Grid उन्हें बाहर करने में सहीयोगी होता है और बाहर करने में सहीयोगी होता है तो उसी विज्ञानिक तरक के आधार पर भी और जोतिश का तरक तो पहले से ही है तो वो तो मैं आप से शेर करूँगा है लेकिन ये विल्कुल विज्ञानिक है काला जादू टोने टोट के वास्तों में कुछ होता ही नहीं है ये केवल मांसिक रूप से अस्थिरता जो होते ना मांसिक रूप से ब्रहमित वो लोगों की उपाजे ऐसा कुछ वास्तों में होता ही नहीं है अगर उनके हथ में सब कुछ होता तो वो सब कुछ करवा देते हैं ईश्वर के जो आश्रित रहेगा न दोस्तों उसको सब कुछ मिलेगा क्योंकि ईश्वर ही सत्ते बाकी सब असत्ते हैं तो करना यह है कि चुद्की भर नमक ले दिए अपके पस घर में दो सदस है चार सदस है हर विक्ति का चुटकी चुटकी भर नमक एक पूड़िया में बांदे और साथ बार उन पर से उतारे उपर से नीचे वार ले या उतार ले मतलब उपर से नीचे साथ बार करना है अपने सरीर के उपर से उतारने के बाद उसे साथ 8-15 या 21 दिन से कम 21 दिन से कम कितने भी दिन रख सकते हैं और ज़ादा ज़ादा 5 दिन रख्षन दिशता का जो भी खोना हो Relax में आपको रखना है रखना इस प्रकार से कि उसको लाद पेर लाद पेर नहीं लगे और किसी के नजर में नहीं आई ऐसा चुपा के रखें ताकि कोई व्यक्ति आया और देखें तो भी अच्छी बात आपको दूस चीज को लीजिए गा यह तो प्रभाइट नदी में प्रभाइट कर दें या जमीन में गार दीजिएगा ठीक दोस्तों आपको फायदा होगा दूसरा उपा है कि खड़ा नमक ले यह नमक खड़ा होना चाहिए एक किलो सब्सक्राइब करें जैश्री महांकालेश्वर